वेरी वेरी गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों। राठौर साइंस क्लास में आपका स्वागत है। और आज हम लोग बात करने वाले हैं आपका चैप्टर नंबर दस, जिसमें हम लोग आज हम लोग बात कर रहे थे फसल उत्पादन अर्थात crop production की। और इसमें प्यारे बच्चों, हमने आपको खरपत खरपतवार नाशी का छिड़काव कैसे होता है, मिट्टी कैसे तैयार की जाती है, और उसके साथ साथ हमने आपको उसमें संबंधित बहुत सारी चीज़ें बता दी हैं। और आज हम लोग बाकी का जो पोर्शन बचा हुआ है उसके बारे में विस्तृत लेवल से बात करेंगे और समझेंगे कि कटाई कटाई और मड़ाई, सिंचाई, खरपतवार का हटाना, भंडारण, कीटनाशक, हरित क्रांति क्या होती है, क्यों इनको लेके आया था हरित क्रांति को, तो इन सब बारे में हम लोग जानकारी आज प्राप्त करेंगे, विस्तार से बात करेंगे। लेकिन उसके पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्यारे बच्चों, तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें, जिससे डाले गए समस्त वीडियो का नोटिफिकेशन प्राप्त होता रहे। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं। आज आज का जो पोर्शन है, आज हम लोग शुरुआत करें कहाँ से, कटाई एवं मड़ाई से। तो प्यारे बच्चों देखिए, जो कटाई और मड़ाई की बात करते हैं तो इसमें देखिए कटाई और मड़ाई की बात करेंगे प्यारे बच्चों, तो फसल पकने से या तैयार होने के बाद फसल का उत्पाद क्या करते हैं हम लोग, पहले फसल को पकने या तैयार होने के बाद फसल उत्पाद को काटना क्या कहता है, कटाई। अर्थात जब हमारी फसल पक जाती है प्यारे बच्चों, फसल के पक जाने के बाद हम लोग क्या करते हैं, उसकी क्या करते हैं, कटाई करते हैं। अर्थात उसे खेत में खड़ी खड़ी फसल जब पक जाएगी तो उसे हाथों के द्वारा, हंसिए से या दरांती की सहायता से काटा जाता है और काट के उसको क्या करते हैं, वहीं खेत में या फिर खलिहान में उसे सुखा लिया जाता है, है ना। तो धान और गेहूँ की कटाई के लिए यंत्रों का प्रयोग भी करते आ रहे हैं हम लोग। धान और गेहूँ की कटाई के लिए हम लोग क्या करते हैं बच्चों, यंत्रों का प्रयोग करते आ रहे हैं। और फल सब्जी तथा हरी फल तथा हरी सब्जियाँ से भी तोड़ी जाती हैं। अब उसी किसे, दरांती और हंसिया से क्या होता है, धान और गेहूं की कटाई भी करते हैं और साथ साथ फल तथा हरी सब्जियां भी उसे काटी और तोड़ी जाती हैं। फसल के दानों से भूसा अलग करने को क्या कहते हैं, मड़ाई कहते हैं। अर्थात जब फसल पूरी तरह से तैयार हो जाती है तो तैयार होने के बाद उसको सुखवा लेते हैं। सुखाने के बाद क्या करते हैं, उसमें जो फसल में से जो दाने निकालते हैं, जैसे हम लोग गेहूं से गेहूं के दाने निकालते हैं और अनाज से तो धान से क्या करते हैं, चावल निकालते हैं, तो उसमें जो अलग करते हैं दानों को, वो क्या करता है, भूसा अलग हो जाता है और दाना अलग हो जाता है। तो इस पूरी प्रक्रिया को बच्चों हम लोग क्या कहते हैं, मड़ाई कहते हैं। इस पूरी प्रक्रिया को क्या कहते हैं बच्चों, मड़ाई कहते हैं। अक्सर कटाई एवं मड़ाई का कार्य विशेष यंत्र कम विशेष यंत्र कंबाइन द्वारा किया जाता है। अब आजकल क्या हो गया, नए समय में जो नए यंत्र आ गए हैं वो उनसे कटाई और मड़ाई एक साथ पूरी तरह से कर ली जाती है। तो बच्चों मैं आपको यहाँ पे बताना चाहूँगा कि जो आपका ये ये आप देख रहे हैं, ये क्या एक साधारण हंसिया है और ये दांतेदार हंसिया है, जैसे दंतिया भी कहते हैं। गेहूँ की मड़ाई थ्रेसर के द्वारा अथवा बैल चलित सख्त चलित के द्वारा की जाती है। धान के लिए पैडी थ्रेसर का उपयोग किया जाता है। पैडी मतलब होता है बच्चों धान, तो धान के लिए क्या करते हैं, पैडी थ्रेसर का उपयोग करते हैं, इसमें से पुआल अलग हो जाता है और साथ ही साथ धान अलग हो जाता है। और गेहूँ की मड़ाई क्या होती है दोस्त बच्चों, गेहूँ की मड़ाई को थ्रेसर के द्वारा करते हैं, जिसमें भूसा अलग हो जाता है और गेहूँ अलग हो जाता है। छोटे किसान फटक कर बीजों को भूसे से अलग करते हैं, अर्थात ऐसे किसान जिनके पास मड़ाई के लिए पर्याप्त साधन उपलब्ध नहीं होता या पर्याप्त पैसा नहीं होता है, वो लोग क्या करते हैं, अपने अनाज को पटक कर या पीट कर वो उस अनाज में से क्या करते हैं, भूसे को अलग कर लेते हैं और भूसे को जो अलग कर लेंगे तो अलग करने के बाद उनको दाने अलग और भूसे अलग मिल जाते हैं और साथ ही उसे उसे क्या करेंगे वो लोग उसाते हैं, अर्थात हवा में उसे उसाएँगे तो उसाने पे क्या होता है, उसके जो हल्के तिनके होते हैं वो हवा के साथ उड़ उड़कर दूर चले जाते हैं और बीज क्या हो जाता है, भारी बीज होने के कारण वो जमीन पे नीचे मिलने लगते हैं। इसके बाद हमारे पास बच्चों याद रखिएगा, जब कटाई मड़ाई हो जाती है तो कटाई मड़ाई होने के बाद सबसे प्रमुख कार्य होता है अनाज का भंडारण करना। अनाज का भंडारण अर्थात अनाज का भंडारण कैसे होगा, तो उसमें देखिए कि उपरोक्त पद्धतियों द्वारा हम लोग फसल उत्पादन पश्चात अनाज का भंडारण एक महत्वपूर्ण चरण है। इसका क्या है, सबसे बहुत महत्वपूर्ण चरण है अनाज का भंडारण करना। भंडारण नहीं कर पाएँगे तो हमारे द्वारा किए गए किए किए गए सभी मेहनत, सभी कार्य क्या हो जाएँगे बच्चों, व्यर्थ हो जाएँगे। तो कार्य और मेहनत व्यर्थ ना हो इसलिए क्या है, उसका भंडारण को हम लोग उचित ढंग उचित ढंग से करना पड़ता है और उसे उचित तरीके से देखना होता है। इसके बाद देखिए, अब जब भंडारण की बात करते हैं तो भंडारण में बच्चों याद रखिएगा आप लोग, चलिए देखिए, जब भंडारण की बात करते हैं तो भंडारण में क्या होता है कि सबसे पहले हमको ध्यान रखना पड़ता है कि भंडारण में चूहे, कीड़े तथा अन्य छोटे जीव ये सब क्या करते हैं, हमारे अनाज को नुकसान पहुंचाते हैं। तो ये सब हमारे भंडारण वाले जगहों पर न आ पाए और उसका क्या करें, वो नुकसान न करने पाए। ठीक है बच्चों, इसके बाद क्या है, इसके लिए हम बड़े पैमाने पर अन्न के भंडारण के लिए उन्नत भंडारों धातु के बर्तनों तथा साइलों का उपयोग करते हैं। देखिए, जब भंडारण मतलब होता है अनाज को एक साथ एक जगह पर रखना, तो जब ऐसे जगह रखें जहाँ पे चूहे ना मिले, कीड़े ना मिले तथा छोटे जीव आदि हमारे अनाज को नुकसान ना पहुँचा सके। इसलिए क्या करते हैं हम लोग, या तो धातु के बर्तनों का उपयोग करते हैं, या तो बड़े बड़े बोरों में भरते हैं, या फिर साइलों का उपयोग करते हैं। साइलो क्या होते हैं बच्चों, जो गाँव मिट्टी के बने हुए भंडारण गृह होते हैं, जिसे कुछ भाषा में कुठिला भी कहा जाता है। तो क्या हो जाता है आपका, ये साइलो कहलाता है, जो मिट्टी का बना हुआ बर्तन होता है। कुछ इस तरह से बना होगा, आप देखते होंगे ऊपर से एक ढक्कन लगा होता है और अंदर क्या होगा, मिट्टी अंदर अनाज भर दिया जाता है और नीचे छोटी सी एक जगह बना जाती है। उस जगह से क्या करते हैं, कुछ कपड़े लगा देते हैं जिससे अनाज बाहर न निकले, और जितनी मात्रा में अनाज निकालना होता है उस कपड़े को हटा लेंगे तो अनाज उतना मात्रा में बाहर आने लगता है। उचित भंडारण के लिए सबसे अधिक महत्वपूर्ण कार्य बात है बच्चों, वो है तापमान। तो क्या है, भंडारण में ताप का भी ध्यान रखा जाता है। जिन खाद्यान्नों में पानी की मात्रा कम होती है, जैसे अनाज, दालें इत्यादि के ताप पर सुरक्षित रखा जाता है। इत्यादि जो अनाज, दालें आदि है, इन सबको क्या होता है, बहुत कमरे के ताप पर सुरक्षित रखते हैं। कमरे के ताप मतलब होता है बच्चों 25 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान माना जाता है कि इसको हम लोग कमरे के तापमान, कमरे कमरे के ताप पर ऐसे अनाज जिनमें नमी की मात्रा कम होती है वो सुरक्षित रखे जा सकते हैं। लेकिन फल सब्जियों जिनमें पानी मात्रा अधिक होती है, अधिक होने के कारण इन्हें कम से कम जीरो से लेके माइनस एक डिग्री सेंटीग्रेड तापमान तक संरक्षित किया जा सकता है। अर्थात उससे कम तापमान पर संरक्षित करेंगे प्यारे बच्चों तो क्या हो जाएगा, वो खराब होने लगेंगी, सूख जाएँगी, और उससे ज़्यादा तापमान हो जाएगा तो सूख जाएँगी, खराब हो जाए, कम तापमान होगा तो सुरक्षित रहेंगी। तो ज़्यादा तापमान नहीं होना चाहिए, जबकि कम तापमान हो जाएगा तो कोई दिक्कत नहीं होती है। इसके बाद देखिए, उचित भंडार द्वारा वर्ष भर का खाद्यान्न की उपलब्धता होती है और दूर दराज के क्षेत्रों में सुविधापूर्वक खाद्य पदार्थ भी पहुँचाए जा सकते हैं। भंडारण सही होगा तो हम लोग क्या करेंगे, उस जितने भी हमारे पास खाद्य पदार्थ होंगे उनको अच्छे सुरक्षित रखा जा सकता है। और सुरक्षित रख के क्या कर, करते हैं बच्चों, सुरक्षित अगर रखेंगे तो अगले या जहाँ पे फसल नहीं पहुँच पा रही है, फसल जहाँ पे नहीं होती है, वहाँ पर उसे आसानी से सुविधापूर्वक पहुँचा सकते हैं। उसके बाद देखिए, भंडारण के साथ साथ एक बात ध्यान रखिएगा कि कीड़ों और कवकों द्वारा खाद्यान्न की हानि को रोका जा सकता है यदि भंडारण अच्छे से होता है तो। कभी-कभी प्राकृतिक आपदा से फसल खराब हो जाती है तो उचित रूप से भंडारित अनाज जनता को उपलब्ध कराया जा सकता है। जैसे मान लो कहीं बाढ़ आ गया, कहीं बूढ़ा आ गया या कहीं सूखा पड़ गया, तो इस कंडीशन में ऐसे जगहों पे जहाँ पे भंडारित अनाज ज़्यादा है वहाँ से अनाज लेकर ऐसे प्राकृतिक रूप से आई आपदा वाले क्षेत्रों में पहुँचाया जा सकता है और पहुँचाने के बाद वहाँ पे अच्छे तरीके से लोगों को भोजन प्रदान किया जा सकता है। खाद्यान्न का भंडारण भारतीय खाद्य संस्थान एफसीआई एफसीआई के माल गोदामों में केंद्र तथा राज्य सरकार द्वारा किया जाता है। एफसीआई को फ़ूड कॉरपोरेशन ऑफ़ इंडिया इसका फुल फॉर्म होता है। और इस एफसीआई में क्या होता है बच्चों कि बहुत बड़े बड़े जगह होते हैं और सुरक्षित जगह होती है जहाँ पे गाँव का किसान अपने अनाज को लेके आता है और इन जगहों पर एफसीआई के गोदामों में भंडारित करके चला जाता है। फिर बाद में जब उसको आवश्यकता होती है तो वह क्या करेगा, अनाज अपना निकालता है। अब हमारे देश में जनसंख्या इतनी ज़्यादा है और इतनी ज़्यादा जनसंख्या को, इतनी ज़्यादा जनसंख्या में सभी को पूरी तरह से भोजन प्राप्त करा पाना थोड़ा सा क्या हो जाता है, मुश्किल हो जाता है। तो इस कंडीशन में लोग क्या करेंगे कि जितने भी हमारे फ़सल हैं या अनाज हैं तो उसमें हमेशा यही चाहते हैं कि एक एक मतलब ऐसी पैदावार हो जिससे हम सभी का पेट भर सके। तो उस कंडीशन में प्यारे बच्चों देखिए, उस कंडीशन में होता क्या है प्यारे बच्चों को, हमको उस कंडीशन में कुछ ऐसा कार्य करना होता है, कुछ इस प्रकार के कार्य को समायोजित करना होता है जिससे कि हमारे द्वारा, हमारे राज्य के या हमारे देश के सभी लोग भूखे न रहें। तो अधिक उत्पादन करने के लिए क्या हो, करना होगा बच्चों, हरित क्रांति का उपयोग किया जाता है। अर्थात जब भोज्य पदार्थों या अनाजों में पैदावार ज़्यादा होगी तो ज़्यादा पैदावार करने के लिए हमें खेतों में क्रांति लानी पड़ी और इस क्रांति को क्या कहते हैं, हरित क्रांति कहते हैं, जिसमें फसलों का उत्पादन अत्यधिक मात्रा में होता है और जनसंख्या में जितनी भी जनसंख्या है सभी जनसंख्या को पूर्ण रूप से भोजन प्रदान करा जा सके या भोजन पहुँच सके, अनाज पहुँच सके। तो इसमें क्या हुआ, जब ज़्यादा अधिक जब अत्यधिक मात्रा में देश में खाद्य फसलों का या खाद्य पदार्थों का उत्पादन होने लगा तो उसे क्या कहेंगे हम लोग, हरित क्रांति कहते हैं। तो हरित क्रांति क्या है कि फसल उत्पादन के सभी चरण सभी चरण क्रमबद्ध तरीके से अपना, अपनाए जाने पर पैदावार की वृद्धि होती है। देश की दिन प्रतिदिन बढ़ती जनसंख्या की खाद्य आपूर्ति के लिए फसल उत्पादन की पद्धतियों में सुधार और विकास होते रहते हैं। कृषि में सुधार सुधार के उद्देश्य से पहले इसके लिए क्या प्रयास किया गया, सन 1960 में प्रयास किया गया बच्चों। और इस जो कृषि के उद्देश्य, कृषि में सुधार के उद्देश्य जो प्रयास किया गया कब से शुरू किया गया, 1960 में। और इसे हम लोग क्या कहेंगे, हरित क्रांति कहते हैं। हरित क्रांति के तहत क्या होता है, कृषि के क्षेत्र में आधुनिक यंत्रों का उपयोग किया जाता है, आधुनिक बीज का उपयोग किया जाता है, ट्रैक्टर, हल, सिंचाई के लिए जैसे ट्यूबवेल, उन्नत कोटि के बीज, कीटनाशक दवाओं का उपयोग, रासायनिक पदार्थों का उपयोग, रासायनिक उर्वरकों का उपयोग, इंसेक्टिसाइड, पेस्टिसाइड, इन सब का उपयोग करके हम लोग क्या करते हैं, खाद्यान्न को या खाद्य पदार्थों की अत्यधिक मात्रा में पैदावार उनका करते हैं, जिससे कि हमारे देश की जनता को सभी को स्वस्थ और अच्छा पोषक पदार्थ युक्त भोजन प्राप्त हो सके। फसल की उत्पादन वृद्धि का दूसरा उपाय, फसल की उन्नत किस्मों के बीजों का विकास करना है। अर्थात हम फसल में उत्पादन अच्छी तभी हो सकती है जब फसल में क्या हो जाए, उन्नत किस्म के बीजों का विकास हो। उन्नत किस्म किस्म के बीज का मतलब होता है बच्चों कि जिस ऐसे बीज जिसमें से अगर एक बीज बोएँ तो कम से कम सौ बीज या सौ दाने उस उस फसल के या उस अनाज के प्राप्त हों। यह प्रणाली फसल समुन्नत कहलाती है। इसमें वांछित गुणवत्ता वाली या गुण वाली दो भिन्न किस्मों के बीज को परस्पर आपस में मिलाकर उनका संकरण कराया जाता है, जिससे नए किस्म की बीज विकसित होते हैं। अर्थात जब दो या दो से अधिक क्या करेंगे हम लोग, जब दो पदार्थों का आपस में संकरण कराते हैं दो बीजों का, जब दो बीजों का आपस में संकरण कराते हैं बच्चों, तो दो बीजों का संकरण कराने पर होता क्या है कि जो दोनों बीजों के अच्छे गुण होते हैं वो गुण क्या होते हैं, फलीभूत होंगे। और फलीभूत होने के बाद उनसे होने वाली पैदावार क्या हो जाएगी, ज़्यादा हो जाएगी। और जब पैदावार ज़्यादा हो जाएगी तो हमें दूसरे किस्म की उत्पादकता मिल जाएगी, अर्थात दूसरे किस्म के बीज मिलेंगे और वो बीज क्या होंगे, हमारे लिए लाभदायक होंगे, अधिक पैदावार, अधिक अधिक अत्यधिक पैदावार देने वाले होंगे, जो जिनमें रोग कम लगेगा, रोग से नुकसान नहीं होगा। और इनको या ऐसे जो बीज होते हैं उनमें कवक द्वारा संक्रमित होने की संभावना भी क्या होती है, ना के बराबर हो जाती है। इस तरह विभिन्न फसलों के वांछित गुणों के परस्पर संगठन से या परस्पर संगठन से जो प्राप्त किस्में होती हैं उसे सारणी में दिखाया गया है। अर्थात उन्नत बीज की जो फसलें होती है उसे हम लोग क्या करते हैं, बात करते हैं। जैसे आप देखिए यहाँ पे कुछ आपको एक टेबल दी गई है, टेबल में दिखाया गया है कि जैसे गेहूँ है, गेहूँ की जो उन्नत बीज है किस्म की वो क्या है, सोनालिका है, कल्याण सोना है, है ना। उसका धान है, धान की जो उन्नत किस्म के बीज हैं वो कौन कौन से हैं, फसल है उसकी जो अच्छी फसल धान की वो कौन सी है, जया है, पद्मा है, पूसा 215 है। मक्का का क्या है, गंगा और रंजीत, ये दोनों क्या है, मक्का की फसलों के नाम है। अर्थात मक्का के जो बीज होते हैं उन्नत किस्म के, उनके नाम है गंगा और रंजीत। तो उन्नत बीजों के उपयोग से उत्पादन में वृद्धि हुई है, परंतु इससे मिट्टी गुणवत्ता एवं जल की उपलब्धता पर विपरीत प्रभाव पड़ा है। अर्थात मिट्टी की गुणवत्ता क्या हो जाएगी, धीरे धीरे कम होती जाएगी, और जब मिट्टी की गुणवत्ता कम हो जाएगी बच्चों तो दूसरी जो फसल होगी उसकी पैदावार अच्छी नहीं हो पाएगी। इसलिए क्या हो कर, करना होता है कि भूमिगत जल की मात्रा में लगातार कमी आ रही है। इसके कई अन्य कारण भी है, जैसे जंगलों की कटाई, औद्योगिकरण, प्रदूषण इत्यादि। भूमिगत जल स्तर का सुरक्षित संरक्षित करना अत्यावश्यक है और इसके लिए वर्षा जल का संवर्धन करना और जल संरक्षण के लगातार प्रोत्साहित किया जा रहा है। देखो प्यारे बच्चों, जब वर्षा जल की बात करेंगे तो वर्षा जल का जो संरक्षण होता है वो अत्यंत आवश्यक है हमारे लिए, क्योंकि वर्षा जल के संरक्षण से हम पृथ्वी की या ज़मीन की जो जल धारण शक्ति है उसे बढ़ा सकते हैं और भूमिगत जल हमें प्रॉपर मात्रा में हमारे बढ़ जाएगा। जब भूमिगत जल बढ़ जाएगा बच्चों तो उस कंडीशन में होता क्या है कि हम जब कुएँ खोदते हैं या नलकूप लगाते हैं तो उससे ज़मीन से ही हमें क्या होता है, पानी मिलता है। और जो पानी ज़मीन से मिलेगा यदि उसकी हम सुरक्षा नहीं करेंगे तो आए आने वाले दिनों में पृथ्वी से या भूमिगत जल खत्म हो जाएगा। और जब भूमिगत जल खत्म हो जाएँगे तो हमें पीने का पानी नहीं मिल पाएगा। पूरी दुनिया में आप जानते हैं कि सत्तर परसेंट भाग पृथ्वी पे सत्तर परसेंट भाग पे जल है और इक्कीस परसेंट भाग पे क्या है, सॉरी, इक्कीस परसेंट भाग पर स्थल है और 79 परसेंट भाग पर क्या है, जल है। लेकिन उस जल में केवल दो परसेंट जल है जिसको हम लोग पी सकते हैं। तो जल का संरक्षण अत्यंत आवश्यक है, इसलिए जल का उपयोग सावधानी से करना चाहिए, बिना मतलब या बिना किसी वजह के जल को दुरुपयोग नहीं करना चाहिए। अब बात करेंगे उसके बाद जंतुओं से प्राप्त खाद्य पदार्थों की। देखिए, जब हरित क्रांति की बात हो रही है तो हरित हरित क्रांति में का मतलब होता है कि फसलों में, फसलों के उत्पादन वृद्धि, अनाजों में वृद्धि। लेकिन हमें जो भोज्य पदार्थ प्राप्त होता है बच्चों, भोज्य पदार्थ केवल फसलों से ही नहीं, जंतुओं से भी प्राप्त होता है। तो जंतुओं से प्राप्त होने वाले जो खाद्य पदार्थ है उसके बारे में आइए बात करते हैं। तो हम सभी अपने भोजन की आवश्यकता को पूर्ति के लिए पौधों की भांति जंतुओं पर भी आश्रित रहते हैं। हमें दूध, अंडे, मांस जैसे खाद्य पदार्थ जंतुओं से ही प्राप्त होते हैं। आप प्रतिदिन दूध का उपयोग करते हुए करते होंगे, अर्थात जितने भी लोग हैं उसमें से लगभग सौ सत्तर परसेंट लोग तो प्रतिदिन दूध का उपयोग करते ही हैं। पालतू जान पालतू जंतुओं को घर अथवा पशु गृह में मिला में पाला जाता है। अर्थात जो जंतुएँ या जिन जानवरों को हम लोग अपने घर में पालते हैं वो उन्हें कहाँ रखते हैं, उन्हें हम लोग कहाँ रखते हैं बच्चों, पशु गृह में रखते हैं या घरों में रखते हैं। वैज्ञानिक तौर तरीके से जंतुओं की देखभाल और पालने के लिए विज्ञान को पशु विज्ञान या पशुपालन भी कहते हैं। अर्थात जिस ऐसा विज्ञान जिसमें हम पशुपालन या पशुओं को पालना, उनका देख रेख करना, उनको संरक्षित करना और उनसे अत्यधिक मात्रा में लाभ प्राप्त करने के का अध्ययन जिस भी विज्ञान के अंदर करते हैं उसे हम लोग क्या कहते हैं, पशुपालन कहते हैं। विशाल जनसंख्या के पोषण हेतु जंतु खाद्य जंतु खाद्य प्राप्त करने के लिए व्यापक स्तर पर पशुपालन करना आवश्यक है। अर्थात अगर हमें जंतुओं से भोज्य पदार्थ प्राप्त करना है तो उसके लिए बच्चों हमें जंतुओं का या अर्थात पशुपालन करना हर हाल में क्या हो गया, आवश्यक हो गया। अगर अगर यदि हम पशुपालन नहीं करेंगे तो हमें जंतुओं के द्वारा प्राप्त होने वाला भोज्य पदार्थ नहीं मिलेगा। फसल की तरह पशुओं की देखभाल के लिए हमें कुछ निर्धारित चरणों को भी अपनाना होता है। जैसे फसलों के हम लोग क्या करते हैं, फसल के उत्पादन के लिए हम लोग हमेशा याद रखिए पहले मिट्टी बनाते हैं, फिर सिंचाई करते हैं, फिर उसमें बीज बोते हैं, उसके बाद फिर सिंचाई करते हैं, फिर उसकी गुड़ाई करते हैं, इसके बाद उसके मड़ाई पर मड़ाई होती, कटाई होती, फिर मड़ाई होती, फिर अनाज भंडारण होता है। इसी प्रकार जंतुओं से हमें भोज्य पदार्थ प्राप्त करने के लिए कई चरणों का उपयोग करना पड़ता है। अब जैसे अगर हम बात करेंगे पशुओं को पालने के विषय में चर्चा करते हैं जिसमें दूध, अंडे तथा मांस के रूप में प्राप्त होता है, तो अर्थात ऐसे भोज्य पदार्थ जो जिसमें क्या है दूध और दूध, अंडा तथा मांस प्राप्त होते हैं, हम उसके बारे में बात करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे दुग्ध उत्पादन। दुग्ध उत्पादन की बात करेंगे प्यारे बच्चों, अर्थात ऐसे जन ऐसे जानवर या ऐसे जीव जिनसे हमें क्या हो मिलता है प्यारे बच्चों, दूध का, जिससे हमें दूध प्राप्त होता है। तो दूध उत्पादन करने वाले करने के लिए हमें क्या है, दूध डेयरी का उपयोग करते हैं। तो जैसे दूध देने वाले पशु कौन कौन से हो गए बच्चों, जैसे गाय, भैंस को डेयरी फार्म में पालते हैं। ये पशु दुधारू पशु कहलाते हैं। प्राचीन काल से प्राचीन काल से गाय और भैंस दूध उत्पादन का मुख्य स्रोत रही हैं। दूध से हमें विभिन्न पोषक तत्व जैसे कार्बोहाइड्रेट, वसा, protein, sodium, potassium, calcium, vitamin E प्राप्त होते हैं। इसलिए दूध संपूर्ण आहार माना जाता है। याद रखिए कि दूध में केवल विटामिन सी नहीं पाया जाता, बाकी सभी पोषक पदार्थ पाए जाते हैं, इसलिए दूध को संपूर्ण आहार माना जाता है।
दुधारू पशुओं के पालन के लिए उनके उचित पोषण, देखभाल, संरक्षण और प्रजनन की आवश्यकता होती है। उचित रखरखाव होने पर यह पशु लगभग 20 वर्षों तक दूध देते हैं। अर्थात यदि हम गाय या भैंस की अच्छे से देखभाल करेंगे बच्चों तो गाय भैंस की अच्छे से देखभाल करने पे ये हमें लगभग 20 साल तक दूध दे सकते हैं। इन पशुओं के आहार में अच्छा ये पशु खाते क्या है देखिए, ये खाते क्या है, घास, सूखा चारा, गेहूँ का भूसा, दलहन तथा हरा चारा जैसे बरसीम, अल्फा अल्फा इत्यादि उनका भोज्य पदार्थ होता है। ये हरे, ये क्या होते हैं, ये सब आपके कच्चे भोज्य पदार्थ होते हैं जिन्हें खा कर केवल पशु पचा सकते हैं। तो इसमें क्या है, घास हो गया, सूखा चारा हो गया, बरसीन हो गया, दलहन का चारा हो गया और अल्फा अल्फा, ये सब क्या है, अत्यधिक पोषक पदार्थ वाले घास होती हैं या पशुओं का चारा होती है। सरसों एवं कपास की खली का भी उपयोग चारे के लिए किया जाता है। पशु के अच्छे स्वास्थ्य के लिए भोजन का समय और उसकी उचित मात्रा आवश्यक है। अर्थात अगर हम ये चाहते हैं कि हमारा पशु, ये पशु हमसे हमें दूध ज़्यादा मात्रा में दे, तो उसके लिए हमें उसे अच्छे से भोज्य पदार्थ उपलब्ध कराना होगा और उसका एक टाइम निश्चित करना होगा कि हमें डेली इसी टाइम पे उस पशु को क्या करना है बच्चों, भोजन देना है, खाना देना है, घास डालनी है, है ना। सामान्यतः चारा प्रातःकाल एवं सायंकाल दूध दोहने से पहले नाद में दिया जाता है। तो चारा क्या होता है, या तो सुबह उठते ही गाय भैंस को चारा देते हैं जिससे हमें कुछ देर बाद दूध मिल जाए, या सायंकाल में दूध धोने के कुछ समय पहले ही हम उस अपने जानवर को क्या कहते हैं, घास और चारा देते हैं जिससे हमें दूध समय से प्राप्त होता जाए और उस जीव का या उस जानवर का भी स्वास्थ्य अच्छा रहे। पेयजल भी दिन में दो बार दिया जाता है, अर्थात पीने के लिए जो पानी होगा उन जानवरों को दिन में दो बार दिया जाता है। गाँवों में पशुओं को चारा गाँव में छोड़ देते हैं जहाँ वे अपने भोजन प्राप्त करते हैं, और नहाने के लिए तालाबों में छोड़ दिया जाता है, जबकि डेयरी फार्म में भोजन और साफ सफाई पशुगृह में होती रहती है। अर्थात अगर गाँव की बात करेंगे, गाँव में चारा गाँव में छोड़ देते हैं, अर्थात खेतों में छोड़ देते हैं और मैदानों में छोड़ देते हैं, जिससे भोज्य पदार्थ अपना गाय भैंस बकरी ये सब खेत को, ये सब क्या है, घास को चर के अपना भोजन पदार्थ प्राप्त कर लेती हैं। लेकिन जब गाँव, जब हम शहर की बात करेंगे, डेयरी की बात करेंगे, तो उस कंडीशन में बच्चों, लेकिन जब हम बच्चों शहर की बात करते हैं, शहर में जो डेयरी होता है, डेयरी में गाय को घास और पशुओं को चारा चारा कहाँ मिलता है, डेयरी फार्म में मिलता है और साफ सफाई उनके पशुगृह में होती है, उन्हें ऐसे खाली नहीं छोड़ा जाता है। डेयरी फार्म में स्वच्छ एवं हवादार आवास की व्यवस्था होती है या पक्के बने होते हैं, फर्श पर पुआल का बिछावन होता है तथा मलमूत्र निष्कासन की उचित व्यवस्था हो, होनी चाहिए डेयरी में, लेकिन ऐसा होता नहीं है, पर डेयरी में ये सारी चीज़ें होनी चाहिए। गाय और भैंस में कभी-कभी संचरणीय रोग अथवा वायरस जनित रोग भी होते हैं। देखिए कभी-कभी क्या होता है बच्चों कि गाय और भैंस में जो रोग होते हैं वो भी क्या होते हैं, संचरणीय होते हैं, अर्थात उनमें वायरस की वजह से कुछ रोग उत्पन्न होते हैं जो उन्हीं तरह के जीवों में बहुत तेजी से फैलते हैं और तेजी से फैलने की वजह से वो पशु क्या उस पशु क्या हो जाती है, मृत्यु हो जाती है। जैसे मुंह तथा खुर के रोग को मुंह पका अथवा खुर पका खुर पका के रोग के नाम जानते हैं। इसमें पशु के मुंह और खुर में छाले हो जाते हैं तथा बुखार होता है। तेज बुखार से पशु निस्तेज हो जाते हैं। एंथ्रेक्स वायरस जनित यह रोग होता है। यह रोग किस होता है? एंथ्रेक्स नामक वायरस से होता है, जो पशुओं के लिए अत्यंत घातक होता है। कभी कभी परजीवी कृमि का भी संक्रमण से पशुओं को रोग ग्रसित कर देता है। रोग के लक्षण दिखाई देते ही पशु पशु को पशु चिकित्सक के पास ले जाना चाहिए और उसे इलाज करवाना चाहिए। इनके बचाव के लिए रोगी रोग प्रतिरोधक टीके भी लगाए जाने चाहिए तथा जंतुओं की नियमित जांच पशु चिकित्सक द्वारा होनी चाहिए। अगर अपने पशुओं को अच्छे से बचाना है तो क्या करना होगा दो बच्चों कि उनमें गायों जितने भी हमारे पशु हैं उन्हें उनकी जांच नियमित होनी चाहिए। अच्छा भोजन और रोग से निपटने के लिए, रोग से छुटकारा पाने के लिए रोग प्रतिरोधक टीके भी लगाया जाना चाहिए। आयु के साथ साथ पशुओं के दूध उत्पादन क्षमता में भी कमी आने लगती है। जैसे जैसे उनकी उम्र बढ़ती जाएगी, दूध अर्थात दूध प्रदान करने की क्षमता क्या हो जाती है, कम होती जाती है और पशु बार बार रोगग्रस्त होने लगते हैं। रोगग्रस्त पशुओं को स्वस्थ पशुओं के साथ नहीं रखना चाहिए। कुछ लोग दूध प्राप्त करने के उद्देश्य से पशुओं को इंजेक्शन लगाते हैं या पशुओं के लिए क्या होता है, अत्यंत घातक होता है और जो इंजेक्शन लगता है वो बहुत ही हानिकारक होता है। दूध उत्पादन की पूर्ति हेतु उन्नत नस्लों के पशुओं को पालना चाहिए। इन पशुओं में से कुछ उन्नत किस्म के पशुओं के नाम निम्नलिखित हैं, अर्थात ऐसे पशु जो दूध की मात्रा ज़्यादा देते हैं उनको उनका पालन करना चाहिए जिससे दूध अधिक मात्रा में प्राप्त हो सके। जैसे गाय की देसी नस्ल में साहिवाल, सिंधी और देवनी, ये तीन गाय ऐसी होती हैं जो दूध क्या होती हैं, ज़्यादा देती हैं। और जो विदेशी नस्लों में अगर बात करें तो होल्स्टीन, फ्रेजियन, ये दो ऐसी गाय होती हैं जो दूध की मात्रा ज़्यादा प्रदान करती हैं। और भैंसों की बात करेंगे बच्चों तो भैंसों भैंसों मुर्रा, मोहसाना, मेहसाना, सूखी और जीली, ये चार प्रकार की भैंसें होती हैं जो दूध अत्यधिक मात्रा में देती हैं। संक्रमण द्वारा गायों तथा भैंसों की उन्नत नस्लें विकसित की जाती हैं। संकरण द्वारा, अर्थात दो तरह के भैंसों के डी, जीन लेकर, डीएनए लेकर आपस में मिलाकर नए भैंस तैयार किया जाता है, उनमें उस प्रकार के अच्छे क्वालिटी के गुण डाले जाते हैं। इससे अधिक दूध उत्पादन एवं रोग रोधी जैसे वांछित लक्षणों वाली नस्लों के विकास में सहायता मिलती है। गाय की उच्च उत्पाद वाली किस्में फ्रेजियन, साहिवाल तथा होल्स्टीन फ्रेजियन है। मोरा भैंस के दूध देने की क्षमता बहुत अधिक होती है। तो प्यारे बच्चों, आज हम लोग यहीं तक बात करेंगे। इसके बाद अगले अगली क्लास में हम लोग बात करेंगे कुक्कुट पालन का। तो आप सभी लोग चैप्टर को अच्छे समझिए और इसमें से आपको जो भी समझ में ना आ रहा हो कमेंट सेक्शन में आके उसे आप हमसे पूछ सकते हैं। तो थैंक यू वेरी मच प्यारे बच्चों, और वीडियो सभी लोग देख लें और सभी लोग जिन लोगों ने चैनल को चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें, ठीक है। तो चलिए आज यहीं तक, बाकी हम लोग बात कल कल करते हैं और नेक्स्ट नेक्स्ट क्लास में कुक्कुट पालन और इस चैप्टर के अन्य चीज़ों के बारे में बात करेंगे। धन्यवाद प्यारे।